नमस्कार दोस्तों, मोर नाचते समय अपनी एक ऐसी चीज पर ध्यान देता है जिसे देखने के बाद वो उदासी महसूस करने लगता है। हमारे पूर्वजों के हिसाब से माने तो आपने गांव देहात या शहर किसी मोहल्ले में यह जरूर सुना होगा कि मोर जब नाचता है और जब वह अपने पैरों को देखता है तो रोता है, तो वह उदासी महसूस करता है। दोस्तों, यह हकीकत है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कोई भी व्यक्ति अगर अपनी खामियों को जब ढूंढता है तो उसे उदासी महसूस होती है। इसी तरह मोर को भी उदासी महसूस होती है। दोस्तों, पुराने ग्रंथों के अनुसार यह बताया जाता है कि मोर और सांप बहुत अच्छे दोस्त और स्वर्ग के पहरेदार हुआ करते थे। स्वर्ग का पहरेदार होना एक बहुत बड़ी बात होती है। उस वक्त मोर में कोई खामी नहीं हुआ करती थी, लेकिन किसी वजह से सांप को इस वर्ग की पहरेदारी से हटाकर दूर कर दिया था, क्योंकि मोर और सांप के दोस्त होने की वजह से एक रोज सांप वापस स्वर्ग की ओर आया और मोर से कहने लगा कि मुझे एक बार फिर से स्वर्ग में जाना है। दोस्तों, वैसे तो सांप को स्वर्ग से बाहर निकाले जाने के बाद स्वर्ग में वापस आने की अनुमति नहीं थी, इसलिए सांप ने मोर से दोस्त होने के नाते मदद मांगी और कहा कि अगर तुम मुझे थोड़ी देर के लिए अपने मुंह में रखकर स्वर्ग में ले जाओ तो मैं तुम्हारा जिंदगी भर एहसानमंद रहूंगा। बस यह सुनकर मोर को सांप पर दया आ गई और सांप को अपने मुंह में रखकर मोर स्वर्ग में ले गया। यह बात स्वर्ग बनाने वाले या दुनिया को बनाने वाले भगवान या इस्लामिक भाषा में कहें तो अल्लाह ताला को पता चली और फिर मोर की इस बेवकूफ़ी और गद्दारी की वजह से मोर के पैर काट दिए गए। इसलिए मोर अपने पैरों को देखकर आज भी रोता है। दोस्तों, मोर को स्वर्ग से निकलवाने की वजह सांप था और इसके पैरों को कटवाने की वजह भी सांप था। दोस्तों, जिस दिन से सांप ने मोर को स्वर्ग से बेदखल करवा दिया था और मोर के खूबसूरत पैरों को कटवाने की वजह बना था, उसी दिन से मोर ने एक शपथ ले ली थी कि अगर मुझे सांप कहीं भी दिखाई देगा तो मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। यही वजह है कि मोर सांप को जहां भी देखता है उसे खाने की कोशिश करता है और उसे तुरंत मार देता है, यहाँ तक कि खा जाता है। दोस्तों, पशु पक्षी जगत में यह सामान्य नियम है कि नर के चयन का अधिकार मादा के पास ही होता है। जो भी जीव जोड़ा बनाते हैं उनमें मादा जब नर की काबिलियत को लेकर हर तरीके से संतुष्ट हो जाती है तभी वह उसे चुनती है।
कई पक्षी तो ऐसे होते हैं जिनमें नर मादा को प्रभावित करने के लिए घोंसला भी बनाते हैं। पशु पक्षियों की इस बात से हमारे समाज को सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारे यहाँ ये अधिकार सिर्फ पुरुषों के पास ही होता है। बारिश के मौसम में जब काली घटा छा जाती है तब मोरनी को रिझाने के लिए मोर उसके आसपास नाचता है। मोरनी बस घूमती और टहलती रहती है और मोर की एक्टिविटी को ऑब्जर्व करती है। नाचने वाले किसी भी मोर में से किसी एक को चुनने का अधिकार उसके पास होता है। दोस्तों, वैसे तो नाचने से माइंड में अलग ही हलचल होती है, इसे न्यूरॉन्स भी कहते हैं। इससे दिल और दिमाग पर प्यार का नशा छाने लगता है। मानसून का मौसम मोरनी के लिए ब्रीडिंग का होता है। ब्रीडिंग के लिए मोर को बहुत ही एकांत माहौल पसंद होता है। मादा मोरनी एक साल में 2 बार अंडे देती है। दोस्तों, इसी तरह की पशु पक्षियों से जुड़ी नई नई जानकारी से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों।